तो अज इस वीडियो हम सेखेंगे ड्रोपडाल लिस्ट कैसे बनाते हैं और क्या होता थे जैसे कि फ्रेंड्स आप मेरे स्क्रीन पर देख पारे हैं चोड़ा साथ दाटा तयार किया है जिसके हल्प से आज हम ड्रोपडाल लिस्ट बनाना सिखेंगे जिसके फ्रेंड्स आप देख पारेएं कुछ इम्प्लोऊई के नेम और स्टे अलेडिया है और स्टेट यह जो स्टेट है फ्रेंड्स इसह हमें फिल करना है कि उसके इंप्लोईज कौन से स्टेट से बिलॉं करते हैं वैसे अगर एक एक करके फिल और टाइप करें तो काफी मतली टाइम लग जाएगा, क्यों अब छी में इसे फिल जडान सीर्ट ऐखेंगे, तो चलिए देखते कैसे भी लोरा अपर करते हैं, उसके लिए, लिस्ट बनाना होगा, कि कौन से स्टेट से कौर Приdayуз कौर। स्टेट से बिलॉंग करते हैं यह पूरे चार स्टेट से बिलॉंग करते हैं जो भी employees है जो यहां पर job करते हैं वो सब इन चार स्टेट से बिलॉंग करते हैं तो यह चार स्टेट का मैंने list बना लिया अब मुझे उस area को select करना है जहां पर मुझे drop down list बनाना है तो मुझे इस area को select कर लिया मैंने यह देख सकते हैं अब मुझे इस ribbon पर जाए कर data पर क्लिक करने है अब data पर जाने के बाद यह जो data validation दिख रहा है छोटा सा down arrow यहां पर क्लिक करने है और यहां पर फ्रेंट देख सकते हैं हमारा बस तीन option है अ मतलब किस चीज को अपलाओ करना चाहते हो कि मतलब हम लिस्ट बनाना चाहते हैं तो लिस्ट यहां पर select करेंगी तो यह source पूछ रहा है मतलब सोर्स में यह पूछ रहा है कि मतलब उस लिस्ट में आपको क्या डालना है तो आप वैसे manually यहां पर type कर सकते हो या फिर लिस्ट बना किया यहां पर डाल सकते हो मैंने लिस्ट यहां पर बना रखा है अब इसे मुझे select करना है अब मुझे ok कर देना है अब यह देख सकते हैं फ्रंट जैसे मैंने ok करा और इस cell पर आ गया जिस column में हमने drop down list apply करा है उस cell पर आया तो यह देख सकते हैं छोटा सा down arrow दिख र हमारे पास यह list आ गया अब मुझे यहां से easily हम कर सकते कौन से स्टेट से हमारे employees तो यह देख सकते हैं यह दिल्ली का है तो यहां से हम दिल्ली करेंगे और यह हमारा उत्तरप्रदेश्ट के यहां पर जाके